तो आइए बनाते हैं हल्दीराम स्टाइल बहुत ही कम चीज़ों के साथ डाइट मिक्सचर और वो भी एकदम शूशटाक।
Hello guys, this is Deepali and welcome back to my channel Explore with Sanali.
Poha namkeen बनाने के लिए मैंने लिया है एक बाउल छिला हुआ चना, एक बड़ा बाउल मैंने पोहा लिया है। याद रहे हमें पतला पोहा लेना है जिसे पेपर पोहे के नाम से भी जाना जाता है और इसे चिवड़ा भी कहते हैं। एक बाउल मैंने लिया है कॉर्नफ्लेक्स और सात से आठ कड़ी पत्ते लेने हैं। सबसे पहले हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे या कोई भी हैवी बॉटम बेस रखेंगे और सारे चिवड़े को डाल के उसको लो फ्लेम पर अच्छी तरीके से भून लेंगे। पाँच से सात मिनट तक हमें इसको करछी से चलाते हुए भूनना है जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। हमें इसका ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, बस इसके क्रिस्पी होने तक भूनना है। पतला पोहा है, बहुत ही जल्दी भुन जाएगा। और ये देखिए पोहे का कलर हल्का हल्का सा ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें कॉर्नफ्लेक्स डालेंगे और कॉर्नफ्लेक्स डाल के हम इसको दो मिनट तक मिक्स करके अच्छी तरीके से चलाते हुए भून लेंगे। दोस्तों मैं ये वीडियो काफ़ी टाइम बाद बना रही हूँ, तो अब मेरी कोशिश यही रहेगी कि मैं आपके लिए नई नई चीज़ें एक्सप्लोर करके लाती रहूँ। और ये देखिए इसी के साथ कॉर्नफ्लेक्स और चिवड़ा भी अच्छी तरीके से भुन गया है। अब हम इस सारे मिक्सचर को एक बाउल में निकाल लेंगे और उसी कढ़ाई में हम दो स्पून ऑयल डालेंगे। आप सरसों का तेल भी डाल सकते हैं और आप देसी घी भी डाल सकते हैं। आप अपनी पसंद के अनुसार कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद तेल के गर्म होने के बाद हम इसमें डाल देंगे सात से आठ कड़ी पत्ते की कलियाँ और इसको 10 से 15 सेकंड तक भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे अपने छिले हुए चने और इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये देखिए चने के अच्छी तरीके से भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच चाट मसाला और आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च। सारे ही मिक्सचर को अच्छी तरीके से मिला लेंगे। ये देखिए अच्छी तरीके से इसको मिला लेंगे। दो मिनट हम इसको लो फ्लेम पर भूनेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे अपना मिक्सचर जो हमने कॉर्नफ्लेक्स और चिवड़े को भून के तैयार किया हुआ था, उसको डाल के अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ कमेंट करके मोटिवेट ज़रूर कर देना यार, बहुत टाइम बाद आई हूँ ना। तो लीजिए हमारी हल्दीराम स्टाइल डाइट मिक्सचर तैयार हो गई है। अब हम इसे एयर टाइट कंटेनर में भर लेंगे। ये नमकीन दोस्तों एक से दो महीने तक आपकी आराम से चलेगी। आप इसे फ्री टाइम में मंचिंग कर सकते हैं और इसको एंजॉय कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you.